नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे इस YouTube channel daily updates engineering में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JBCCI के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सारे मजदूर संगठन की तरफ से 50% इंक्रीमेंट का मांग रखा गया है। इसी को लेकर दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर आ रही है कि मैनेजमेंट ने जो है आपत्ति जताई है कि हम किसी भी कंडीशन में 50% वेतन में वृद्धि नहीं कर सकते हैं। ऐसा इसलिए होने वाला है दोस्तों कि कोल इंडिया का कहना है कि इतना उत्पादन ही नहीं हो पा रहा है जितना आप लोग मांग कर रहे हैं। इसी को लेकर आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले मैं आप लोगों को एक बड़ी जानकारी देना चाहूँगा कि अगर आप लोग Mining जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो दोस्तों हमने आप लोगों के लिए कोचिंग स्टार्ट कर दी है। इसमें दो बैच है दोस्तों, जिसमें एक चार से छः के बीच का और दूसरा जो है अपना साढ़े छः से लेकर साढ़े आठ बजे तक शाम को चलेगा इवनिंग में। दोस्तों इसके लिए आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसमें हंड्रेड परसेंट आप लोगों की तैयारी होगी। इसके लिए आप लोग मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने शो हो रहा है। इसके अलावा मेरा कॉलिंग नंबर है। मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं hundred percent cover question M C Q P D F भी देता हूं। अगर आप लोग लेना चाहते हैं, जो मेरे क्वेश्चंस पढ़ाए जाते हैं उनका क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएगा, तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट करना ना भूलें। दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कोयले की उत्पादन लागत पर निर्भर करेगा वेतन समझौता। जी हाँ दोस्तों, JBCCI की पहली बैठक के साथ ही कोयला क्षेत्र में वेतन समझौता को लेकर चर्चा शुरू हो गई है। इस बार कितना बढ़ेगा, कब वेतन समझौता होगा, वेतन वृद्धि जो 10 हुआ था उसके मुकाबले ज़्यादा वेतन बढ़ेगा या कम बढ़ेगा, इसी मामले पर जो है अपना कोल इंडिया के सारे अधिकारी, इसके अलावा सारे मजदूर संगठन चिंता जताए हुए हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें सारे मजदूर संगठन की तरफ से 50% वृद्धि की मांग की गई है। पर दोस्तों खबर ये निकल के आ रही है कि कोल इंडिया की तरफ से ये कहना है मैनेजमेंट का कि कोयले का जो उत्पादन होगा उस पर निर्भर करेगा वेतन समझौता, यानी कि हम लोग कितना करेंगे, 50% करेंगे या नहीं, ये अभी डन नहीं है। मैं आप लोगों को एक चीज़ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। इसमें आप लोगों को 2019-20, इसके अलावा जो है 20-21 के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगा कि कितना जो है इस साल कितने करोड़ रुपए का कोल इंडिया को फ़ायदा हुआ, कितना कोयला निकला, कितना कोयला बिका, सारी जानकारी आप लोगों के सामने मैं कुछ ही देर में रखने वाला हूं। कंपनी की आर्थिक स्थिति पर जो है सब कुछ निर्भर करेगा। आंकड़े सामने हैं, आंकड़े के अनुसार जो है हम लोग बात करें तो आप लोगों को कुछ देखने को मिलेगा। सारे मजदूर संगठन ने चार्टर ऑफ डिमांड में 50% वेतन वृद्धि की मांग की है। मामले पर कोल इंडिया के बड़े अधिकारी ने कहा कि जिस कंपनी में ओवरऑल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में इक्यावन परसेंट शेयर वेतन एवं वृद्धि का हो, इसके अलावा जो है वहां पर 50% वेतन वृद्धि को ले जाना यानी कि कोल इंडिया को पीछे ले जाना है। यूनियन नेताओं को यह बात मालूम है और जब वेतन समझौता पर निर्णय बात होगी तब इस पर जो है मंथन होगा।
जी हाँ दोस्तों, ऐसा कहना है कोल इंडिया के बड़े अधिकारी का कि जो अपना इक्यावन परसेंट कमाई है कोल इंडिया की, वो तो अपना मजदूरों के लिए ऑलरेडी चली जा रही है, तो इसमें हम जो है अपना 50 परसेंट की वृद्धि कैसे कर सकते हैं। कोयला कर्मियों के साथ साथ कंपनी कंपनी हित पर भी विचार करना होगा। जेबीसीसीआई की पहली बैठक में कोल इंडिया की ओर से पेश किए गए आंकड़ों के अनुसार पाँच साल के दौरान कोल इंडिया के उत्पादन में अपेक्षित कमी नहीं लाई जा सकी है। वहां पर उत्पादन में एवं मजदूरी का लगभग 50 परसेंट के आसपास जो है अपना मजदूरों पर ख़त्म हो जाता है। मामले पर कोल इंडिया के अधिकारी ने कहा कि वेतन वृद्धि के कारण यह स्थिति है कि आज जो है कोल इंडिया में जो वेतन समझौता होने वाला है, यानी कि जो जेबीसीसीआई का गठन किया गया है, उसमें 33 परसेंट से ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं होना चाहिए, ऐसा जो है कोल इंडिया के बड़े अधिकारी का कहना है। कोल इंडिया ने जो है पिछले आंकड़े प्रस्तुत किए हैं जो आप लोगों को थोड़े ही देर में देखने को मिलेंगे। खदानों में पिछले पाँच सालों से उत्पादन लागत को जो है नियंत्रित नहीं किया जा सका है। लगातार अंडरग्राउंड माइंस के उत्पादन लागत में जो है वृद्धि हो रही है। पाँच साल के आंकड़े पर गौर करें तो अंडरग्राउंड माइंस में उत्पादन लागत में व वेतन में जो है अपना लगभग छियासठ परसेंट से जो है अपना चौंसठ परसेंट रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें जो है वेतन समझौता इन आंकड़ों पर भी निर्भर करता है। इसमें नेट सेल्स की बात की जाए तो 2018-19 में बयानवे हज़ार आठ सौ छियानवे करोड़ रुपए का कोयला बिक्री हुआ। 2019-20 में 89,000 का हुआ। इसके अलावा जो है बयासी हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपए, यानी कि लगातार जो है कम होते दिख रहा है और खर्चा जो है लगातार बढ़ रहा है दोस्तों। इसी को देखकर जो है जैसा कि आप लोग देख भी सकते हैं 2018-19 में अठहत्तर हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए, 2019-20 में अठहत्तर हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ रुपए, इस प्रकार से पैसे खर्च किए जा रहे हैं। वेतन, मजदूरी व बोनस में भुगतान में जो है अपना 2018-19 में अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ बयालीस करोड़ रुपए, 2019-20 में अट्ठाईस हज़ार आठ सौ बारह करोड़ रुपए, 2020-21 में अट्ठाईस हज़ार छः सौ पाँच करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि पीएफ और अन्य मदद में जो है 2018-19 में 8080 करोड़ रुपए, इसके अलावा 19-20 में लगभग 8,271 करोड़ रुपए, 20-21 में 7,922 करोड़ रुपए कोल इंडिया का खर्चा आया हुआ है। तो दोस्तों इसी के कारण जो है वेतन वृद्धि 33 परसेंट से अधिक नहीं हो सकती, ऐसा मैनेजमेंट का कहना है। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you friend, thanks for watching.